नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं आपको एक ऐसा सक्ष के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम है सुबोश्री गांगुली सुबोश्री गांगुली एक लोगप्रिय भारती ये बंगाली फिल्म अभिनेत्री है, जिन्हें उडिया फिल्म करके काफी प्रशन सा मिली, वर टॉलीबुड फिल्म उद्योग में सबसे आकरशक महिला अभिनेत्री है, सिल्वर स्क्रीन पर शानदार अभिने और अच्छी दिखने के लिए सुबोश्री गांगुली परश्चिम बंगाल की युवा पीडी के लिए बहुत लोगप्रिय हो गई, सुबोश्री शानदार और उत्कृष्ट शारीरिक सुन्दर्ता के साथ भारतीय बंगाली फिल्म उद्योग में सबसे लोगप्रिय महिला अभिनेत्र सुबोश्री गांगुली का जन 3 नवंबर 1989 को बरधमान भारत में हुआ था। सुबोश्री का एक भाय और बहन है। उसने बरधमान म्यूनिसिपल गल्स हाइ स्कूल और बिल्ला इंस्टीट और टेकनोलोजी एंड साइन्स में पढ़ाई की। उन्होंने इंडियन इंस्टिटू और मैनेजमेंट से टेकनोलोजी में MSC की डिग्री प्राप्त की। सुबोश्री गांगुली ने एक उडिया फिल्म के साथ फिल्म उद्योग में अपनी शुरुआत की। लेकिन उन्हें कुछ प्रशंसा की उम्मीद करने के लिए ज्यादा पहचान नहीं मिली। अंत में उन्होंने 2008 में फिल्म पित्र भूमी के साथ भारतिय बंगाली फिल्म उद्योग में अपनी शुरुआत इस फिल्म में जीत की बहन के रूप में की। फिर उन्होंने फिल्म बाजी मात में अभिने किया और बेस्ट फीमेर डेब्यू बेंगाली अक्ट्रस के लिए आनंदुलोग पुरसकार जीता। 2009 में सुभूश्री ने टॉलीवूड की ब्लॉकबुस्टर फिल्म चैलेंज में सेह अभिनेता देव के साथ अभिने किया। फिर उसने इन फिल्मों में जैसे रोमियो खोका बाबु खोका 420 में अपना शांदार प्रदर्शन दिखाया। एक अफवा है कि सुभूश्री गांगुली का प्रसिद टॉलीवूड अभिनेता देव के साथ एक प्रेम संबंध है लेकिन वे उनके खिलाफ आरोपों से इंकार करते हैं। उनका मशहूर फिल्म निर्देशक और अभिनेता राज चक्रवर्ती के साथ प्रेम संबंध था। उन्होंने 11 माई 2018 को प्रसिद फिल्म निर्देशक राज चक्रवर्ती के साथ बावली राजबारी में एक प्रेमालाप के बाद शादी कर ली। अब वेपर्ष्चिम सुभो श्री प्रसिद रियलिटी शो आनंदलोक नाईकार खोनजे में शामिल हुई और शो की विजेता बनी। उसके बाद उन्होंने मौडलिंग शुरू की और 2008 में उडिया में इत्ता लव हिलारे में एक फिल्म के लिए प्रस्टाव रखा। आनंदलोक पुरसकार भी मिला। राज्य सरकार ने उन्हें उनकी भूमिका के लिए पुरसकार से सम्मानित किया। वह 2006 में आनंदलोक नाईकार खोनजे की विजेता थी।